सो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल TechniqueBaaz की एक नई वीडियो में। मेरा नाम है सियाराम और आज आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में बात करते करते यदि व्यक्ति आपको बता रहा है कि इस नंबर को आप सेव कर लीजिए, उनसे बात हो जाएगी, तो आप क्या करते हैं कि पेन और कॉपी खोजने लगते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल करने की आवश्यकता नहीं। यदि आप एक स्मार्टफोन यूजर हैं तो ये फंक्शन आपको दिया जाता है आपके स्मार्टफोन में ही, ताकि आप बात करते करते यदि किसी का नंबर या कुछ लिखना हो, किसी का एड्रेस सेव करना हो तो आप कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में आपको पता चलेगा। आपको कोई भी कॉपी और पेन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप बात करते करते जिस मोबाइल से बात कर रहे हैं उसी में आप सेव कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मात्र देखिए इतना परसेंट लोग देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब बहुत कम लोग करते हैं। यदि एटीओ प्ले या फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए हम किसी को कॉल कर लेते हैं और उधर से मान लीजिए कोई व्यक्ति आपको बता रहा है कि इस नंबर को सेव कर लीजिए, तो कैसे करना है सेव। तो यहाँ पर हम कॉल वाले ऑप्शन पर गए और कॉल कर देते हैं, कस्टमर केयर को ही कर देते हैं कॉल। मान लीजिए सपोज दैट,
नमस्कार, कोविड 19 से बढ़ने से रोकने के लिए देश का सहयोग करें।
तो देखिए ये जब कॉल लग गया, कॉल लगने के बाद अब आपसे वो व्यक्ति बता रहा है कि एक नंबर है उसे सेव कर लीजिए या एड्रेस है सेव कर लीजिए, तो आप कैसे करेंगे।
थोड़े दिनों के लिए केवल बहुत ज़रूरी होने पर ही घर से बाहर जाएं और भीड़ भाड़ से दूर रहें। तीन बातें याद रखें, मास्क पहनकर रखें, हाथों को अच्छी तरह से नियमित तौर पर धोएं, दूसरों से दो गज की दूरी बनाकर रखें।
तो यहाँ पर नोट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो भी वो बता रहा है आपको यहाँ पर टाइप करके अपना लिख लेना है, हिंदी अंग्रेजी जो भी चाहें जैसे चाहें आप लिख सकते हैं।
अपनी बारी आने पर मास्क लेना जरूरी है। अधिक जानकारी के लिए एक शून्य सात पाँच पर कॉल करें या www.mohfw.gov.in पर जाएं।
तो चलिए हम एक नंबर यहाँ पर सेव कर लेते हैं।
एयरटेल में आपका स्वागत है।
इस तरह से सेव करके यदि एड्रेस भी बता रहा है तो एड्रेस भी आप सेव कर सकते हैं और यहाँ आपको इस तरह से सेव कर लेना है।
हमें बेहद खुशी है एयरटेल ब्रांड को पेश करते हुए एक प्लान आपके सभी प्लान के लिए। अधिक जानकारी के लिए www.airtel.in पर जाएं।
सेव करने के बाद आप फिर से कॉल वाले ऑप्शन पर बैक से आ जाइएगा।
ये सेहत सेवाओं के लिए।
यहाँ पर जब कॉल कट कीजिएगा तो ये नंबर आपको कहाँ मिलेगा अब ये मैं आपको बता देता हूँ। जब जो नंबर आपने अभी अभी सेव किया है तो इस तरह से आप स्क्रॉल कीजिएगा अपने मोबाइल में तो आपको एक नोट का ऑप्शन दिखाई देगा इस तरह से। तो इस नोट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका जो कॉल नंबर है यहाँ पर सेव हो जाए। देखिए यहाँ पर ये नंबर जो सेव किया था अभी हमने, ये सेव मिलेगा आपको। जो एड्रेस सेव करे रहेंगे तो एड्रेस भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो ये नंबर बेसिकली हमने सेव किया है। तो इस तरह से आप अपना नंबर, एड्रेस जो भी बात करते करते सेव करना चाहते हैं आसानी से सेव कर सकते हैं। यदि वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम आपके हेल्प के लिए इसी तरह के और भी वीडियो हमेशा लाते रहते हैं। अन्य वीडियो का लिंक आपको आई बटन में भी मिलेगा, देख सकते हैं। धन्यवाद।